तरसल आप दानिश अंसारी साहब को ठाटा देए दानिश अंसारी साहब को बहुत बढ़ा मंत्री मंदल नहीं मिला इसके पहले अहमद हसन साहब समाजवादी सरकार में ताप 5 मंत्रियों में होते थे उन्होंने एक काम किया था एक काम में उनका बड़ा योगदान है बिजली बिल उन्होंने बुनकरों की फिक्स करा दी उसके लिए वह बड़ा संघर्ष किये थे लड़े असल में जो भी MPA में ले पसमांदा समाच से हुए वह पसमांदा के कारण नहीं हुए थे अपनी पहली बार भारत के इतिहास में किसी सेयद को रिप्लेस करके एक जोलाहे को मंत्री बनाया गया उसकी जगहां और यह संदेश दिया गया कि हम पिछड़ी दात की उजह से बना रहे हैं पसमांदा को रिपर्जेंटेशन दे रहे हैं यह सरकार का एक बड़ा कदम है तो मैं उम्मीद करता हूं कि अगर इस नाम पर इनको बनाया गया है तो उनको करना चाहिए यह करेंगे पहली दूसरी चीज़ जैभीम जैमीम मिश्रा जी ने कहा कि ओएसी साहब ने दिया हमने नारा नहीं दिया देखिए आप जैभीम भीम साहब से चलिए काशी राम माया वती जी तक चले आईए उनसे नीचे आप चले आईए चंडर शेखर रामन साहब का जितने भी दलित नेता हुए किसी ने दलित और पसमांदा की बात नहीं कि दलित मुस्लिम एकता की बात की तो ओएसी साहब की भासा वो पहले बोल चुके हैं ओएसी साहब उसी को अप्डेट सब्सेटर रहे हैं अप समझत वात को आज तक बामसेव इसी इसी भी बहुजा नान्दोलन रही दो पसमांदा की बात की कि साथल्शा काहिक बहुत अंतर नहीं अग्याल वो हमारे कभी थे ही नहीं, मेश्राम साहब ने कहा, मेश्राम साहब 85 बनाम 14 नारा देते थे, और जैमुल निवासी का नारा देते थे, मैने का 85 बनाम 15 बढरा में 15 में ब्रहिमन चत्री वैश हो गया, और 85 में बाकि सब हो गये, कि मूल मुवासी में हमारा सयद नहीं आता, हमारा शेक नहीं आता, यह आप कईसे कह रहे हैं कि 85 बनां 15 भी चले जैं मूल निवासी नहीं दोनूं अरे एक साथ कईसे चल सकते हैं। जबस चाहे हैं, मेसराम साथ के पास जवाब नहीं था, मने कहा, उनके compra, मैंने सकत हे आप से बड़ा है वह दो गळाटे हैं, ऐसी आप से बड़ा है श्प्ध लेखा नहीं है, आप से बड़ा है ऐस्ट啊rs का उध घाटन, आप सेयद महमुद मदनी नामक गिदेशी से कराते हैं 2012 उन्होंने लखनों में कराया था राष्टिय धिवेशन को उठाटन तो मेशराम साहब के पास जवाब नहीं था आफिर में संगठन में आता जाता था भासलों में बोलने के लिए मुझत भुलाना फोड़ दिया उन्होंने तो OIC साहब वही लाइन पकड़े हैं मेशराम साहब वाली, काशीराम साहब वाली काशीराम ने कहा तो मुसलमान कई तबकों में बटा है डाक्र अमबेटकर साहब ने भी लिखा थाटा पाकिस्तान में लिखा पाटिशन आफ इंडिया में लेकिन बात हनेशा मुसलमान होगी कि पूरे मुसलमान होगी तो वो OIC साहब को सूट करेगा हर मुसलिम नेता को सूट करेगा तो बहुजन आंदोलन से देखिए भंकों कोई उमीद नहीं रहे पाद हो सकते हैं तो ज्यादा हम दर दिया गए या सोटा होगा कि ओट दादा मिल जाए तो जो भी हो वो डरते थे क्योंकि वो मुसलिम नाम पर बने यहीं मुझे कहिए और अगर कहें तो मैं एक फोड़ा सा पीछे कला जाओं दो बाते हैं और पहीं देखिए मैं देखिए में बहुत हायरस जदा हूं मैं बीच में जुडादे हुई क्या नहीं अलग बात थ मोहम्म्मत ताहवar के बाद 3 नियाई ख्लीफा मांने जाते हैं भूर समरी बासने दियों चार नियाई क्हलीफा मानने जाते रहा से जाते हैं घो कि अफ मारत उस्मान था कि ये अपने ही कबीले के लोगों को अपने ही नात रिष्टेदारों को हर जगह अरजश्ट कर दिये हैं, बड़े बड़े पद्दे दिये यानि बाकी को रिपर्जेंटेशन नहीं दिया तो पहला विद्रो जिसे आप नियाईग खलीफा कहते हैं मुहमत साहब का बड़ा सहावी साथी मानते हैं, उसके खिलाब भी विद्रो का कारण किया था कि उसने अपने ही कबीले के लोगों को सब कुछ दे दिया ये आरोप लगा, मैं ये नहीं कहता तहीं गलत लेकिन ये आरोप लगा कर हुआ और यजीद के पिता अमीर माबिया जिन पर बहुत आरोप लगते हैं उन्होंने 661 से 680 तक शासन किया एक शतर राज एक भी विद्रो नहीं हुआ जब कि हजरते अली चौत्या खलीफा मुहमत साहब के दामाज से भी उनका संगर्ष चड़ा लेकिन उनके पिरियड में 40 साला हुकूमत में एक भी विद्रो नहीं हुआ और उनके बाद सोसल जस्टिस पर काम किसी मुसलिम हुकमरान नहीं किया उन्होंने हर कभीले को रिपर्जेंटेशन दिया था इतनी बड़ी तारीफ यतना बड़ा स्तानिया मुसलमानों के सामने है उसके बाद भी मुसलमान सोसल जस्टिस नहीं करता है अब बताएए ये अंधा है बहरा है या ये इतिहास की समझ नहीं रखता और पूछिये तो बड़ी लंबी-लंबी अरभी में तक्रीरे करते हैं मुसलमान सोसल जस्टिस से कैसे दूर हो गया वो हजरते उस्मान को सामने रखते और हजरते अमीर माविया का पीरियर रखते कि वहां क्यों हुआ यहां क्यों नहीं हुआ